देश में भारती जिनता पाटी अपने परिवार को नहीं वलकी देश वनाने में लगी हुई है। ये तंज केंद्री जलशक्ती मंत्री गजींदर सिंग शेखावत ने अपने मंडी दौरी के दौरान विपक्षपर कसी है। बहरत सरकार के केंडरी जलशक्ती मंत्री मंगलवार को मंडी जिला के सुन्दनगर में आयूचित, मंडी संसदियक शेत्र के त्रिदेव सम्मेलन को सम्बोधित करते में कह रहे थे. कि देश में मोधी है तो मुमकिन है. उन्होंने बातो ही बातों में कॉंग्रेज को आड़े हातों लेते वे कहा कि, इनके सरकारों के समय में गरीबों के वारे में कभी नहीं सूचा गया. शिखावत नेद त्रीदेव सम्मेलन को संबोधित करते वे कहा कि भाजपा ने भारत को बनाने के लिए कारे कर रही है उन्होंने कहा कि इसमें त्रीदेव अपनी आहम भूमिकानी भा रही है उन्होंने मंडी संसदियक शेतर के 17 में 14 विधान सभाक शेतरों से आये त्रीदेव से हवान किया कि वे आने वाले चुनावों में जीत दर्च करने के लिए फेल्ड में जुट जाए वहीं इस मोके पर हिमाच्र प्रदेश के सियाम जेराम ठाकुर ने सबसर पर मौजूद मंडी संसदियक शेतर के त्रीदवों को संबोधित करते वे कहा कि संगठन से ही सरकार बनती है और आने वाले समय में भी प्रदेश में एक बार फिर भाजपा कॉंग्रिस की सरकार बनने के रिवास को समाफ्त करने के लिए संगठन पुर्व की तरहा पहितर कारी करेगा आगे सुनिया और क्या कुछ कहना था सीमजे राम ठाकुर का आज जो 16 प्रतिशत का कवरेट कहा खड़ा था वो बढ़ करके 50 प्रतिशत को छूने के कगार पर खड़ा है देश के अनेक प्रदेश ऐसे हैं हरियाना ने 100 प्रतिशत का लक्षे प्राप्त किया तेलंगना ने 100 प्रतिशत का लक्षे प्राप्त किया गोई ने सो प्रतिशत का लक्षे प्राप्त किया अने एक केंदर शासित प्रदेशों ने सो प्रतिशत का लक्षे प्राप्त किया लेकिन अबिनंदन करना चाहता हूँ यहां जैराम ठाकुर साब का और उनकी टीम का उनके मानने मंतरी जी का कि हिमाचल प्रदेश जैसे इतन इसी भी तरह से नहीं होने दूँगा जब कभी भी ठाकुर साब मेरे पास में मांगने के लिए आए मैंने हमेशा जितनी इनकी अपेक्षा थी उससे ज़्यादा संसादन देने का काम किया और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आदर ने मुक्य मंत्री जी का आदर ने मंत्री जी का कि देश में केवल एक मातर हिमाचल प्रदेश हैसा राज्य है मैंने जब कानून बनाये था नियम बनाये थे योजना को रूप रूप देने के लिए जो प्रावदान किये थे उसमें ये तेह किया था कि जो राज्य अच्छा काम करेगा जो राज्य समय पर खर्चा पूरा करेगा उसको मैं इंसेंटिव ग्रांट दूँगा लगातार दो साल तक एक ही हिमाचल प्रदेश ऐसा प्रदेश है जिसने देश में इंसेंटिव ग्रांट ली और पिछली बार दो अजार इकिस बाइस के बजट में साड़े साथ सो करोड रुपे की एडिशनल ग्रांट जो है वो इमाचल प्रदेश को हमने दे यह मोदी जी की सरकार है यहाँ योजनाओं के लिए यहाँ विकास के लिए यहाँ इंफरस्टेक्चर क्रिएटेशन के लिए कभी धनकी कमी नहीं हो सकती मित्रो यह मानिये मोदी जी के नेत्रतों में काम करने वाली सरकार हम किसी परिवार को बनाने के लिए नहीं निकले मोदी जी के नेत्रतों में हम देश को बनाने के नहीं निकले हम साबागे चाली है कि हमारा नेता हमारा नेत्रत चाहे पार्टी का नेत्रत ओओ चाहे देश का नेत्रत ओओ चाहे सरकार के नेत्रत करता हो निरंतर 24 गंटे 365 दिन अपने शक्ति का एक भी अनों और जहां तक शिमला में वाट स्प्लाई से स्मंदित कुछ बाते की जारी है तिखी में एक बात बड़ा स्पष्ट करना चाह रहा हूं कि एक दोर बहुत कठीन था जब भाती जनता पार्टी की सरकार को बने हुए तीन-चार महीने का टाइम हुआ था तो उस वक्त एक बहु प्रव सरकार की नाकामी थी क्योंकि इतना सारा लिकेज होता था और जो स्कीमों को आगुमेंट करने की जरूरत थी उसके लिए ध्यान नहीं दिया और पानी का संकट हुआ लेकिन उसी साल हमने तै कि अगले साल कभी पानी का संकट जो है इस तरह करना हो सत्तर क्रोड रु पहले हमने उस योजना को चाभा से पानी की स्कीम को शिम्ला के लिए बना करके त्यार किया और उसके बाद पानी का संकट नहीं हुआ अब की बार थोड़ी कटनाई जरूर आई है लेकिन कताई भी जिस परकार से कुछ लोग बात करने की कोशिश कर रहे हैं इस परकार के स स्थिति नहीं है शिमला में तीस तरह दिन पानी बिल्कुल नियमित रूप से वहां पर आ रहा है आज मुझे इस बात की खुछी है कि बहुत महत्तपूर निर्ने हुआ है और उसे निर्ने का मैं देभूमी हिमाचल परदेश और वीव बीर भूमी हिमाचल परदेश में अव जोश के साथ वह काम करें नई टकनॉलजी के साथ जो है वह काम करें उस दिश्टी से साड़े सत्रा साल से एकी साल तक के नौजवानों के लिए एक बेहतरी निक अफसर उसमें दिया गया है जो उसमें जा करके आगे बढ़ करके जो है वह काम करेंगे और उसमें ये भी त टेकनिकल चीज़ों को ले करके अभी सारी चीज़ें वो होनी हैं उस आप्चारिकता के दौर को पूरा करने के बाद आगे भी वो सर्वीसिस की जा चकती हैं और देश की सेना को ताकत देना देश की सेना को मजबूती देना एक जो बहुत बड़ा लक्ष है हमारे पधान मंत जी ने तैय किया था उसको बुझे लगता है कि इसके मादिम से सफ़ता पूर्वक हासिल करेंगे